क्या आपको मालूम है कि Ather एक ऐसी ईवी कंपनी है जो इंडिया में पिछले 10 साल से ज्यादा समय से मौजूद है? वेल, ये बहुत सही चीज हो जाती है क्योंकि 10 साल पहले इंडिया के अंदर जो electric scooter आते थे ना, वो सस्ते चाइनीज रीब्रांडेड electric scooter होते थे। और आज के समय में सबसे अच्छी बात यह कि इन सब का मार्केट बिल्कुल ही खत्म होता जा रहा है। लेकिन देखा जाए तो ईवी टू व्हीलर का जो रिवोल्यूशन होता है ना, वो Ather कंपनी के कारण ही यहाँ पे शुरू हुआ था। यहाँ तक कि आपको बता सकते हैं कि अगर Ather नहीं होती तो मार्केट में ओला नहीं होती, ओला नहीं होता तो मार्केट में शायद टीवीएस बजाज जैसी कंपनी आती और Ultraviolette, River Indie, Simple Energy ऐसे तमाम जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के स्टार्टअप आ गए ना मार्केट में, ये बिल्कुल ही एग्जिस्ट नहीं करते क्योंकि Ather Energy से इसकी शुरुआत हुई थी। और Ather Energy के पास है ना शुरुआत में बहुत अच्छा टाइम था कि यार वो भी चाइनीज रीब्रांडेड electric scooter बना सकते थे, वही सस्ते में चीज दे सकते थे। क्यों इतना टाइम उन्होंने आर एन डी वगैरह में लगाया, सप्लाई चेन बिल्डिंग में लगाया और सात साल तक बैक एंड में काम करके उन्होंने अपना Ather 450 निकाला। वेल, ये चीजें बहुत सही हो जाती है। लेकिन सबसे पहले एक बात बता देना चाहता हूं कि एक नॉर्मल कंपनी और एक electric two wheeler startup company में यहाँ पे क्या डिफरेंस होता है। एक जो नॉर्मल टू व्हीलर कंपनी रहती है ना, वो पेट्रोल के थ्रू अपनी ज्यादातर गाड़ियां बेचती है और उनकी थ्रू सेल्स होती है। चाहे मैं होंडा की बात करूं, चाहे मैं बात करूं टीवीएस की, चाहे मैं बात करूं बजाज की, चाहे मैं बात करूं हीरो की, ये सारी कंपनीज की जो प्राइमरली सेल होती है वो यहाँ पे टू व्हीलर बेच बेच के होती है जो पेट्रोल ड्रिवन होते हैं। चाहे बात करें हीरो का जो best selling petrol two wheeler होता है वो हो उनकी स्प्लेंडर, होंडा की बेस्ट टू व्हीलर जो है वो है यहाँ पर उनकी एक्टिवा, टीवीएस अपनी जुपिटर बेचता है, यहाँ तक कि बजाज वाले पल्सर को ज्यादा बेच लेते हैं। लेकिन इन सब के बाद भी मार्केट में जो इलेक्ट्रिफिकेशन हो रहा था तो इन सारी कंपनीज को भी लगा कि इन्हें भी अपने प्रोडक्ट उतारने चाहिए। लेकिन एक स्टार्टअप और एक नई कंपनी डिफरेंस ये रहता है कि स्टार्टअप नई चीजें कर सकता है, नई टेक्नोलॉजी ला सकता है, ज्यादा बड़ा रिस्क ले सकता है। उसे ये डर नहीं होता कि वो अपनी पुरानी सेल्स यहां पर खो देगा पेट्रोल वाली की। ये डर जानते हो इन टीवीएस और बजाज वगैरह को हमेशा लगा रहता है, स्पेशली टीवीएस को। आज 2025 में भी वो अपने स्कूटर के अंदर एक हब मोटर निकाल कर देते हैं। वेल, इस टाइप की चीजें आज के समय बिल्कुल भी रेलिवेंट नहीं बची है। लेकिन टीवीएस और बजाज आज के समय सिर्फ इसलिए बिकते हैं क्योंकि इनका डीलरशिप नेटवर्क स्ट्रांग है और ये लोगों के पास जो होती है ना ब्रांड रिकॉल वैल्यू वो है, यानी कि लोगों को पता है बजाज को हम ट्रस्ट कर सकते हैं, टीवीएस को ट्रस्ट कर सकते हैं, होंडा एक्टिवा को ट्रस्ट कर सकते हैं। इस चीज का ये लोग यहाँ पे बेनिफिट उठा रहे हैं और अपना जो स्ट्रॉन्ग डीलरशिप्स है, जो इनके पास टच पॉइंट्स बने हुए हैं, इन सबका यहाँ पे यूज कर। लेकिन इलेक्ट्रिफिकेशन वाले गेम में यार कहानी बिल्कुल बदल जाती है। इवन Ather की मैं बात करूं तो Ather की जब शुरुआत हुई थी तो बहुत सिंपल सी थी, क्योंकि जब ये लोग अपना पहला electric scooter बना रहे थे ना तो मार्केट में इनके पास कोई रेफरेंस पॉइंट भी नहीं था कि किसे देख के बनाए, सारी चीजें खुद डेवलप करनी थी। यहाँ तक कि क्या आप लोगों को मालूम है कि मार्केट में आने वाला पहला electric scooter था जिसके अंदर आपको टच स्क्रीन डैशबोर्ड मिलता है। उस समय टू व्हीलर के अंदर टच स्क्रीन आता ही नहीं था। इवन चाइना में भी किसी इलेक्ट्रिक टू व्हीलर या पेट्रोल के अंदर भी टच स्क्रीन नहीं था। Ather is the first company. Ather दुनिया की पहली कंपनी बनी थी जिनके पास गूगल मैप्स आया था। इससे पहले गूगल मैप्स टू व्हीलर में था ही नहीं किसी के अंदर।
Ather फर्स्ट कंपनी बनी थी जिसने गूगल को कन्विंस किया कि टू व्हीलर के अंदर लाओ, और उस जमाने में गूगल वाले भी टू व्हीलर को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते थे, और इसी वजह से यहाँ पे Ather के जो प्रोडक्ट होते हैं वो वर्ल्ड क्लास और नेक्स्ट जनरेशन ऑफ फ्यूचरिस्टिक लगने लगे। और Ather ने फिर एस थ्री फोर्टी निकाला, फोर फिफ्टी निकाली लाइनअप, और 2019 तक जब इनके प्रोडक्ट मार्केट में आने लगे, धीरे धीरे लोगों को पसंद आने लगे, तब वहां से ओला ने देखा कि यार मार्केट के अंदर ये कहानी सही चल रही है और हम भी electric scooter वाले मार्केट में कूद सकते हैं। और फिर ओला 2020 में Ather को एक्वायर करता है, 2021 में अपना electric scooter लाता है और उसके बाद मार्केट तेजी से एक्सपेंड होता है। यानी कि सिंपल सी बात मैं आपको बता रहा हूं कि मार्केट के अंदर क्या हुआ, Ather थी, Ather को देखकर ओला ही मार्केट में, और ओला के क्रेजी एक्सपेंशन को देख के Ather ने भी यहाँ पे एक्सपेंड किया। देखो हम अक्सर बात करते रहते हैं ओला वर्सेस Ather की, लेकिन सच बात बताऊं ये दोनों कंपनीज आपस में कंपीट ही नहीं करती हैं। दोनों कंपनीज का टारगेट सेगमेंट बहुत ज्यादा अलग है। Ather प्रीमियम के अंदर खेलता है, ओला हर एक बजट कैटेगरी के अंदर खेलता है। Ather यहाँ पे सर्विस देता है, बेटर सेल्स का एक्सपीरियंस प्रीमियम देता है। इवन मैंने ये भी देखा है जब ओला का स्कूटर जब नया नया आया था, तब जब लोग रिव्यूज इसके आए थे इनिशियली, तब लोग यहाँ पे ये सर्च करने लगे थे कि यहाँ पे ओला का ऑल्टरनेटिव बताओ कौन सा है, और यहाँ पे Ather यहाँ पे फर्स्ट आया था। और उसके बाद Ather ने अपने प्रोडक्ट को भी बेटर किया, नई रेंज वाले स्कूटर भी निकाले, यहां तक कि अपने आप को पहले से ज्यादा बेटर बनाया, और जहां पे पहले सिर्फ सदर्न इंडिया के कुछ सिलेक्टेड सिटीज के अंदर मौजूद था, और उसके बाद इन्होंने यहां पर पैन इंडिया एक्सपेंड किया। ये बहुत सही चीज थी। और Ather की ही सक्सेस को देख के बाकी सारी इलेक्ट्रिक टू व्हीलर जो कंपनीज है वो ही मार्केट में, जैसे कि अल्ट्रा वायलेट का एक एग्जांपल दे देता हूं, उन्होंने भी बाइक बनाई लेकिन कहीं ना कहीं इंस्पिरेशन Ather के साथ आई। और इवन जो नया उनका टेसरेक्ट आया वो देख के लगता है कहीं ना कहीं Ather की जो 450 लाइनअप आती है वहां से काफी इंस्पिरेशन ड्रॉ करी है। सिंपल एनर्जी का बता सकता हूँ, जब Simple One लॉन्च हुआ था तो वो बहुत ही ज्यादा Ather से मिलता जुलता था, बहुत ही ज्यादा सिमिलर था। इवन आज भी सिंपल के साथ ये लगता है कि कहीं ना कहीं उन्होंने Ather से ही इंस्पिरेशन ड्रॉ करी है। River Indie के साथ भी सिमिलर केस है। इवन रॉयल एनफील्ड भी जो है, जो अपनी बाइक अब बना रहा है यहाँ पे, उसने भी कई सारी इंस्पिरेशन यहाँ पे Ather से ली है। देखा तो कई सारी चीजें यहाँ पे Ather के पास काफी ज्यादा फेवर में थी। उनका main aim with Ather Rizta जब निकाली थी, उन्हें यहाँ पे टीवीएस की जुपिटर को यहाँ पे खत्म करना था। वेल, उसी को सोच के उन्होंने यहाँ पर अपने एक फैमिली स्कूटर बनाए जिसे पूरी फैमिली के अंदर कोई भी इंसान यहाँ पे आसानी से यहाँ पे चला सके। इवन Ather Rizta यहाँ पे रुकी नहीं, इंडिया में काफी ज्यादा बिकने वाला फैमिली ओरिएंटेड स्कूटर भी बना और Ather की सेल्स भी उसने बूस्ट करी। जब 450 लाइनअप सिर्फ और सिर्फ यंगस्टर को ध्यान में रख के बनाई गई थी, Rizta ओवरऑल फैमिली को ध्यान में रख के बनाया गया था। और ऐसा नहीं कि सिर्फ Ather यहीं पर रुकने वाली है, इसके साथ उनका एक ई एल प्लेटफॉर्म आ रहा है, जेनिथ प्लेटफॉर्म के बारे में बात सुनी है। यहाँ तक कि ये भी पता चला कि ये लोग अपनी बाइक पर भी काम कर रहे हैं, जो 250 सीसी वाला जो सेगमेंट होता है वहां पे ये लोग लेकर आएंगे अपनी बाइक को, तो वो भी काफी इंटरेस्टिंग चीज लगती है।
इसके साथ ही Ather को पता था कि कैसे अपनी आपकी टेक्नोलॉजी को बेटर करना है, इसलिए उनके पास उन्होंने जगरनॉट नाम से एक टेस्टिंग फैसिलिटी बनाई है, जहां पे जितने भी उनके ऑलरेडी एग्जिस्टिंग व्हीकल्स और जो फ्यूचर के व्हीकल्स है उनकी यहाँ पे प्रॉपर टेस्टिंग की जाए इंडियन कंडीशंस के अंदर, क्योंकि कहीं ना कहीं जो टाइप का डेवलपमेंट ये लोग यहाँ पे कर रहे हैं इंडिया में, वो देखा जाए तो काफी ज्यादा नया, काफी ज्यादा लिमिटेड टेक्नोलॉजी के साथ है, तो उन्हें कई सारी चीजें ग्राउंड अप से क्रिएट करनी पड़ी। इवन एक बात अच्छी लगी Ather की कि कोई भी फीचर ये लोग बिल्ड करते हैं ना, उसको बहुत सोच समझ के करते हैं और वो चलाने वाले को पता चलता है कि एक बार जब यूज करेगा तभी पता चलेगा। जैसे कि अगर आपने Ather यूज करी तो उसका ऑटो होल्ड यूज देखना, वो बहुत ही ज्यादा मैजिकल है और मार्केट में जो कार्स आती है ना उनसे बेटर यहाँ पे इंप्लीमेंट किया उसे। इवन देखा जाए तो रीजनरेटिव ब्रेकिंग कार्स, बाइक्स इन सब में बहुत पहले से थी, लेकिन Ather जब अपना मैजिक ट्विस्ट लेकर आई उसको एक लेवल और ऊपर लेकर गई और वो काफी ज्यादा एडवांस उसे बनाया। इवन मोबाइल फोन के अंदर स्टैटिस्टिक्स डालना, ओटी अपडेट देना, ये सारे कंसेप्ट ये लोग Ather ही पहले लाया था। लेकिन फिर भी देखा है तो अक्सर मेरे से लोग एक सवाल पूछते हैं कि Ather के साथ ये अच्छी चीजें तो Ather सेल्स के मामले में अभी भी फर्स्ट पोजीशन क्यों अचीव नहीं कर पाया। देखो इसके कुछ सिंपल से रीजन है। सबसे पहला रीजन कि Ather का जो प्रोडक्ट होता है वो प्रीमियम quality का रहता है और प्रीमियम सेल्स और सर्विस का एक्सपीरियंस देते हैं। यानी कि Ather कभी भी एक ऐसे मार्केट को ट्रैक नहीं कर रहा जिसकी बहुत ही ज्यादा एंट्री लेवल हो, उन्हें एंट्री लेवल प्रोडक्ट से ज्यादा थोड़ा सा प्रीमियम प्रोडक्ट बनाना है, जो बिल्कुल ही एप्पल के आईफोन जैसी स्ट्रेटेजी है कि प्रीमियमनेस रखेंगे और उसी पे हम टिके रहेंगे। इवन Ather ने यह भी निकाला कि कैसे अगर आपकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम आई तो विद इन वन डे के अंदर आपकी प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हो जाए, विद इन कुछ मिनट्स के अंदर आपकी प्रॉब्लम कैसे सॉल्व की जा सकती है, ये भी उन्होंने किया। यहां तक कि देखा जाए तो Ather के साथ बात यह थी कि कई सारे लोग Ather का जो ब्रांड नेम रहता है ना, वो ऐसा समझते कि बाहर की कोई कंपनी, कोई यूरोपियन ब्रांड है, जबकि बात है कि टोटली यहां पर एक इंडियन कंपनी निकल कर आई। इसके साथ ही Ather के साथ एक बात यह कि लोग कहते कि इसके बैटरी सेल तो यार चाइना या कोरिया से आ रहे हैं, ये बात Ather को भी पता है। और देखा जाए तो जहां दूसरी कंपनी आज भी सोर्स कर रही है तो Ather ने यहाँ पे ऑलरेडी अमर राजा बैटरी के साथ पार्टनरशिप कर रखी है, जिसके अंदर वो बैटरी सेल्स को इंडिया के अंदर बनाएंगे। इसके साथ ही Ather को पता है कि लोगों को क्या चीज चाहिए प्रोडक्ट के अंदर वो दो, लोगों को चाहिए कि एक्यूरेसी रहे, रिलायबल प्रोडक्ट रहे, वो चीज उन्होंने डिलीवर करी। इवन Ather के साथ बेनिफिट यहाँ पर यह भी था कि Ather के जो प्रोडक्ट के अंदर जो रेंज बताई जाती है ना, वो बिल्कुल ही एक्यूरेट होती है। जितनी रेंज वो आपके डैशबोर्ड पे दिखाता उतनी रेंज आपको मिल सकती है आपके ड्राइविंग पैटर्न के अकॉर्डिंग। तो फ्यूचर में इनके बहुत सारे प्रोडक्ट आने वाले, बहुत सारी नई नई चीजें होने वाली है। लेकिन देख के अच्छा लगता है कि कंपनी ने ना बहुत अच्छे तरीके से इवॉल्व किया। और Ather देखा तो आज के समय में कहीं ना कहीं Ola Electric, टीवीएस, बजाज इन सब के साथ भी कंपीट कर रहा है। और आने वाले समय में जब प्रीमियम वाली रेंज में लोग ज्यादा जाएंगे और बजट स्कूटर छोड़कर थोड़े प्रीमियम में और बेटर प्रोडक्ट के ऊपर जाएंगे तो Ather उनकी काफी बड़ी प्रायोरिटी बनेगा। इवन उनका एक एपेक्स आता है जिसके अंदर पिकअप अच्छा है, स्पीड काफी अच्छी है, ये चीजें काफी बेटर लगी। इवन देखा जाए तो लास्ट ईयर उन्होंने हेलमेट कैटेगरी के अंदर हेलो हेलमेट निकाला था, जिसके अंदर उन्होंने लिटरली ऐसी आर एन डी करी थी कि आप गाना भी सुन सकते हो, लेकिन अगर आप ट्रैफिक वगैरह में हो तो आपको आसपास का जो ट्रैफिक रहता है उसके बारे में पता चलता रहेगा, ताकि सेफ्टी भी रहे और आप एंजॉय भी कर सके। इसके साथ ही इनकी आर एन डी टीम में 800 से 1000 लोग यहाँ पे काम करते हैं। और एक अच्छी बात ये लगी कि कंपनी ना धीरे धीरे इवॉल्व करी है और कंपनी के साथ एक सिंपल सी चीज थी, इन्होंने हमेशा ना लॉन्ग टर्म विजन को ध्यान रखा है, ना कि शॉर्ट टर्म हाइट को। ये लोग है ना इंजीनियरिंग को ज्यादा प्रायोरिटी देते हैं प्रोडक्ट बनाने के अंदर। इनके साथ एक अच्छी बात है कि ये कोई भी काम करते हैं ना मार्केट में बाकी सारी कंपनी से कहीं ना कहीं रेप्लिकेट या कुछ ना कुछ इंप्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि जब ये लोग अपनी बैटरी वारंटी लाए 870, तो 8 इयर्स की वारंटी बैटरी के ऊपर दे रहे थे और उसके अंदर 70% डिग्रेडेशन, यानी कि 8 साल के अंदर 70% से ज्यादा अगर बैटरी डिग्रेड होती है तो आपकी बैटरी लोग फ्री में रिप्लेस कर सकते हैं। इवन Ather फर्स्ट कंपनी बनी थी जिसने डीप डिस्चार्जिंग की जो प्रोटेक्शन रहती है वो देना शुरू किया था। आज भी बजाज जैसी कंपनी भली मार्केट में सबसे ज्यादा बिकती है, लेकिन फिर भी वो 8 साल की वारंटी अपनी बैटरी पे प्रोवाइड नहीं करते, सिर्फ अपने नाम वगैरह के कारण अपनी लेगेसी को यहाँ पे कंटिन्यू कर रखा है। लेकिन एक बार Ather के और ज्यादा प्रोडक्ट आगे और तेजी से एक्सपेंशन कर दिया ना, इन लोगों में पोटेंशियल है मार्केट में एक बार नंबर वन बनने का। इसके साथ ही अगर मैं इसे Ola Electric के साथ कंपेयर करूँ तो दोनों का जो डायरेक्शन है बहुत ज्यादा अलग है। ओला यहाँ पे पूरे सेगमेंट को कवर करती है, उन्हें सस्ते में भी निकालना है, महंगे में भी निकालना है, रेंज और यहाँ पे फीचर्स के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस करना है। और ये बात देखनी चाहिए कि Ather नहीं होती तो Ola Electric भी शायद ही यहाँ पे एग्जिस्ट करती, और Ola Electric के कारण Ather को भी यहाँ पे कॉम्पिटिशन मिला, जिस कारण से लोग अपने बेटर नए प्रोडक्ट यहाँ पर लेकर आ पाए और अपने सॉफ्टवेयर वाले जो फीचर्स होते हैं उन्हें भी यहाँ पे इंप्रूव कर पाए। देखते हैं आने वाले समय में Ather यहाँ पे क्या करती है। अगर Ather के प्रोडक्ट के बारे में फीडबैक देना हो तो हाँ, Ather अपने प्रोडक्ट के अंदर और बड़ी बैटरीज को इंप्लीमेंट कर सकती है, ज्यादा रेंज दे सकती है। 450 लाइनअप इन्होंने बहुत ज्यादा यूज कर ली, उसका एक अपग्रेडेशन ला सकती है। और मार्केट में अब जाके डिमांड आ रही है इलेक्ट्रिक बाइक की, तो देखने वाली बात है कि मार्केट के अंदर ये लोग इलेक्ट्रिक बाइक वाले सेगमेंट में यहाँ पे क्या करते हैं। लेकिन एक बात बताऊं, मार्केट के अंदर अब ये हो रहा है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की जो डिमांड रहती है बहुत तेजी से इंक्रीज हो रही है। और इवन दिल्ली जैसी स्टेट के अंदर यहाँ पे ये हो गया है कि 2026 के बाद यहाँ पे लोग जो पेट्रोल टू व्हीलर हो रहे थे ना, उनके रजिस्ट्रेशन भी यहाँ पर नहीं लेंगे, जिस वजह से इलेक्ट्रिक की जो डिमांड रहती है और ज्यादा बूस्ट होगी। और मार्केट में 2030 तक बहुत सारे लोग होंगे ऐसे जो यहाँ पे इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स लेंगे, जहां पे Ather जैसी कंपनी ऑलरेडी लीड करेगी, कुछ जो नई कंपनीज है वो लीड करेंगी, और जो चीप चाइनीज electric scooter थे ना, ये सब मार्केट सब धीरे धीरे आउट हो जाएंगे। तो दोस्तों यार ये होती है कहानी यहाँ पर Ather की। कुछ इंटरेस्टिंग कंसेप्ट था, आप लोगों को इस कंपनी के बारे में बताना चाहता था, क्योंकि अभी भी जो कंपनी मेरे को काफी ज्यादा अंडररेटेड लगती है। बाकी आप लोगों का जो ओपिनियन है Ather से रिलेटेड, जो आपका एक्सपीरियंस रहे, नीचे कमेंट में जरूर बताना ना भूलना। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.